हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपके बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप बहुत आसानी से शॉर्ट ट्रिक से Square फाइंड आउट कर सकते हैं। किसी भी नंबर का Square कैसे फाइंड आउट किया जाता है, आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे हमने 12 का Square फाइंड आउट करना है, 23 का Square फाइंड आउट करना है, 36 का Square फाइंड आउट करना है, 48 या 96 का Square फाइंड आउट करना है, किसी भी टर्म का Square फाइंड आउट करना है तो कैसे करेंगे, इसके लिए आज हम डिस्कस करेंगे। आज हम इसका शॉर्ट ट्रिक बताने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब पे बटन पे नीचे ज़रूर क्लिक करें और इस वीडियो को लाइक करें। चलो तो आज हम शुरू करते हैं किसी भी टू टर्म का Square फाइंड आउट करना। जैसे मान लिया 24 का हम Square फाइंड आउट करेंगे, तो हमारी बेसिक अप्रोच क्या होती है, हम इसको मल्टीप्लाई करके फाइंड आउट करते हैं, जिससे कि आपका 30 टू 40 सेकेंड वेस्ट हो जाएंगे। ओके, फोर फोर जब 16, then we have 1, then is 9, then we have to 48, and इस तरह से मल्टीप्लाई करके आप Square फाइंड आउट करते हैं, जो कि आप रॉन्ग मेथड यूज़ कर रहे हैं। ये बहुत लंबा होगा आपको बैंकिंग या किसी भी एग्ज़ाम में Square फाइंड आउट करने के लिए। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके लिए जो मेथड हम अपनाएंगे वो बहुत बेसिक मेथड है। सो चलो आज हम शुरू करते हैं। तो let us 24, 24 का Square फाइंड आउट करेंगे। सो, आपको क्या करना है, फर्स्ट डिजिट क्या है, 4, 4 का Square लिखा, कितना होगा 16। ओके, 2 का Square क्या होगा 4, इसको हम लिखेंगे 0 4। Okay, this is the first step, this is the first step. What is the second step? Second step, multiply these 4 and 2, 4 and 2 को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा 8, और उसको 2 से मल्टीप्लाई करना है, कितना हो जाएगा 16। 16 को कहाँ लिखना है, एक डिजिट छोड़ के, मतलब 6 और 1। तो ऐड करो इसको, कितना बनेगा 6, 6 1 7 and 4 and 1, this is the 5। So 24 का Square कितना होता है 5 7 6। This is the basic approach. इस मेथड से आप Square 10 second में, 10 second से पहले फाइंड आउट कर सकते हैं। ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। जब आपकी प्रैक्टिस फुल हो जाएगी तो आप बिल्कुल आसानी से Square फाइंड आउट कर सकते हैं। चलो अब हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। Let us find the square of 34। कैसे, तो 4 का Square कितना होता है 16, 3 का Square nine and what is the second step? Second step में क्या करेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व मल्टीप्लाई टू कितना होगा ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर को एक डिजिट छोड़ के हम लिखेंगे, यहाँ से एक डिजिट छोड़ना है, यहाँ से नहीं यहाँ से। सो कितना बन गया six five and this is the eleven. So thirty four का Square कितना होता है वन वन फाइव सिक्स। चलो next forty eight. Now find the square of the forty eight. Eight eight जा सिक्सटी फोर, फोर फोर जा sixteen. What is the second step? Eight और फोर को मल्टीप्लाई करके दो से मल्टीप्लाई करना है। एट फोर जा thirty two, thirty two multiply two it is sixty four. So sixty four को हमने यहाँ पे लिखा। सो क्या आंसर आ जाएगा four zero three and two, twenty three zero four is the square of forty eight. अब आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। जब आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत ज़्यादा जल्दी आप Square फाइंड आउट कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट है सेवेंटी सिक्स। सेवेंटी सिक्स का Square फाइंड आउट करो। सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स एंड सेवन का square forty nine. What is the second step? दूसरा स्टेप में हम क्या करेंगे, सेवन और सिक्स को मल्टीप्लाई किया और दो के साथ उसको अगेन मल्टीप्लाई कर दिया, जो आंसर आएगा। सो कितना हो गया, सेवन सिक्स जब forty two and forty two two को अगेन मल्टीप्लाई एट्टी फोर, एट्टी फोर को एक डिजिट छोड़ के लिखा यहाँ से कितना आ जाएगा six seven seven and five. So five seven seven six is the answer of seventy six. Next let us find the square of difficult term that is the ninety six. Ninety six का Square फाइंड आउट करने के लिए मैं आपको हंड्रेड परसेंट से कह सकता हूँ कि आप इसमें थर्टी सेकेंड जरूर लगाएंगे। थर्टी सेकेंड तो इसमें लगेंगे ही। अब बेसिक अप्रोच से इस शॉर्ट ट्रिक से कितने लगते हैं आप खुद चेक कर सकते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, नाइन नाइन जा eighty one and next next step nine six जा fifty four, fifty four multiply by two कितना हो जाएगा वन जीरो एट। अब इस वन जीरो एट को कहाँ पे लिखना है, मैंने पहले ही बोला है एक डिजिट छोड़ के। कहाँ से स्टार्ट किया, एक डिजिट छोड़ के यहाँ से। सो एट जीरो वन, ठीक है, इसको ऐसे लिखेंगे। सो एडअप किया six eleven one and this is the two and eight और one nine. Okay, so nine two one six is the exact square of the ninety six. Okay, so next ninety eight, eight eight जा सिक्सटी फोर एंड नाइन नाइन जा Eighty one. Okay, now multiply nine and eight, it is the seventy two, multiply two again, दो से अगेन मल्टीप्लाई किया इसको वन फोर फोर। सो वन फोर फोर को कैसे लिखेंगे, फोर फोर और ऐसे, इसको ऐड किया four zero and this is the six and eight और one nine, nine six zero four is the answer of ninety eight. इसी तरह से आप फाइंड आउट करो square sixty two, sixty two zero four six का आ जाएगा थर्टी सिक्स, सिक्स और सिक्स और टू, सेकंड स्टेप में क्या किया, सिक्स और टू कितना हो गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व को अगेन मल्टीप्लाई टू कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को इधर से एक स्टेप छोड़ के लिखा कितना आ जाएगा four four eight and three, this is the square. अब इस मेथड से आप जिस मर-, जिस मर्जी वैल्यू का Square फाइंड आउट कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा बेसिक है और इससे आप सारी जो टू डिजिट के नंबर हैं उन सभी का आप Square फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब अगर आपको Square फाइंड आउट करना है सिक्सटी नाइन का तो eighty one and again thirty six, now nine और six multiply fifty four, fifty four again multiply two, that is the one zero eight. So one zero eight को कैसे लिखेंगे, eight zero one, one zero eight. So कितना बन गया one six seven four, this is the square of sixty nine. तो इसी तरह आप सारे Square निकाल सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको क्या करना है, पेन लेना है, कॉपी लेनी है, इसकी प्रैक्टिस करनी है एक दो दिन, आप फिर देखो कमाल, जब भी आप किसी भी एग्ज़ाम में एग्ज़ाम देने जाएंगे आप वहाँ पे Square बहुत आसानी से निकाल सकते हैं और वो, वो आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव करेगा और आपको बहुत ज़्यादा टाइम मतलब किसी और क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिल जाएगा। सो, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब पे बटन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि आप नेक्स्ट videos हमारे देख सकें। सो सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें और इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। धन्यवाद। नेक्स्ट टाइम हम फिर मिलते हैं। ओके।